सभी को जय हिंद। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं कि रनिंग के दौरान अगर आपका सांस बहुत ज़्यादा फूलता है, आप रनिंग करते हो, खींचते हो, आप खींच नहीं पाते हो, पैर बहुत ज़्यादा पकड़ता है, पैर में बहुत ज़्यादा दर्द देता है, या फिर आपका रनिंग का टाइमिंग कम नहीं होता है, तो उसके पीछे क्या रीज़न है, उसको आप किस तरह से ठीक करें, सारा कुछ इस वीडियो में एकदम डिटेल से और बारीकी से समझाएंगे। हमारे पास ये जितने भी लड़के आए हैं वो क्या गलती कर रहे थे, आप भी ज़्यादातर वही गलती करते हैं, तो वही चीज़ हम आपको बताने वाले इस वीडियो में पूरे डिटेल से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं कि आपका टाइमिंग जैसे 1600 मीटर का आ रहा है 5:30, तो आप क्या करते हो, हर दिन आके ग्राउंड कोशिश करते हो उसको 5:20 कर ले। आप चाहे किसी भी इवेंट की प्रैक्टिस करते हो, चाहे 800 मीटर, चाहे 100 मीटर, चाहे 200 मीटर, तो आप कोशिश करते हो अगर मेरा टाइमिंग आया 5:30 तो अगला दिन आप 5:20 कर दें। आप लोग ये गलती करते थे कि नहीं? ये लोग भी यही गलती करते थे और मुझे भी पूरा भरोसा है कि आप भी यही गलती करते होंगे। क्या कि आप हर दिन अपना टाइमिंग कम करने की कोशिश करते हो? ऐसा नहीं होता है, हर दिन अलग अलग चीज़ किया जाता है। हमने आपको एक बार भी बोला है कि खींचना है? आप शुरू में आए थे तो एक दूसरे को पूरा खींच के काट रहे थे, गलती कर रहे थे। खींचने का टाइम आएगा, मैंने बताया कब, स्पीड सीजन में, स्पीड वर्कआउट में बताया है ना, ठीक है। यही गलती आप लोग सबसे ज़्यादा करते हैं कि आप लोग क्या करते हैं कि हर दिन खींचते हो। आप अपने बॉडी को थोड़ा सा वक्त दीजिए, आपका बेस तैयार नहीं हुआ होता है, आपका मसल्स, आपका बॉडी, आपका जॉइंट पूरी तरह से रेडी नहीं होता है, आप उसको ज़्यादा लोड दे देते हो, जिसके कारण क्या होता है आप इंजर्ड हो जाते हो, आपका सांस बहुत ज़्यादा फूलता है, आपका टाइमिंग कम नहीं होता और आप चाह के भी खींचते हो तो खींच नहीं पाते हो, आपको लोग पीछे से काटते रहते हैं, ठीक है। तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है कि अपने बॉडी को थोड़ा सा वक्त देना, आपको लॉन्ग रनिंग ज़्यादा करना। ये जितने भी लड़के हमारे पास आए हैं, हमारे एकेडमी में आए हैं, वो क्या करते थे कि शुरू मतलब स्टार्टिंग जब मैं एकेडमी किया था, शुरू के 4-5 दिन बहुत ज़्यादा खींच रहे हैं, तो इनको मैं अच्छे से समझाया और जो ज़्यादा खींच रहे थे उनको और ज़्यादा वर्कआउट दे दिया, तो वो समझ गए, ठीक है। तो वही चीज़ आपको करना है कि आपका बेस तैयार नहीं है, आप थोड़ा वक्त दीजिए अपने बॉडी को, तो यही चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो चलिए हम आपको पॉइंट बाय पॉइंट बताते हैं, कुछ 5 से 6 पॉइंट बताएंगे जिनमें आपका जो सांस फूलता है, आपका टाइमिंग कम नहीं होता, आपका पैर बहुत ज़्यादा पकड़ता है, तो उनमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। पहला चीज़, आपको सप्ते में कम से कम 2 से 3 दिन लॉन्ग रनिंग करना है, 35 से लेकर 40 मिनट कम से कम। आप सप्ते में 2 दिन लॉन्ग रनिंग कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? दो क्या, मेरे को लगता है 3 से 4 दिन भी कर रहे होगे आपका, क्योंकि सुबह शाम दोनों टाइम वर्कआउट चलता है, तो इनका 3 दिन से 4 दिन भी हो सकता है, लेकिन अप्रोक्स 3 दिन चलता है। उस सिचुएशन में क्या है कि ये सारे लड़के तो 40 मिनट एक बार में नहीं दौड़ पाते हैं, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है कि आप जैसे आप मान के चलो 20 मिनट में आप थक गए, उस समय आपको क्या करना है कि एक राउंड चल लेना और फिर स्टार्ट कर देना, अपने आप को थोड़ा मोटिवेट करना और 40 मिनट ईजी रनिंग जरूर करना है। ये हो गया पहला टिप्स कि आपको लॉन्ग रनिंग पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है। अब बात आई दूसरा टिप्स की। दूसरा टिप्स में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको इंटेंसिटी लो करके, इंटेंसिटी मतलब कि जितना दम लग रहा है आपका रेपिटेशन में वो कम करके आपको रेपिटेशन ज़्यादा लगाना है, ठीक है। आपको याद होगा जब आप शुरू में आए थे तो मैंने आपको 400 मीटर का रेपिटेशन बताया था, याद है? तो आप 2-3 रेपिटेशन मार के आपका हालत ख़राब, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा खींच रहे थे। लेकिन अभी हम आपसे क्या करवाते हैं,
स्टेप पर भगवाते हैं 12-13
12 से 14 रेपिटेशन तक इनसे लगवाते हैं और उनका टाइमिंग को बहुत ज़्यादा कम कर देते हैं। मतलब कि ये पहले आए थे तो 1:10, 1:09 का पूरा खींच के लगा रहे थे, 1:08 कोई 1:04 कोई 1:03। अब ये क्या करते हैं कि 1:30, 1:32, 1:25 के आसपास रेपिटेशन लगाते हैं। तो यही आपको भी करना है। आपको क्या करना है कि आपको रेपिटेशन थोड़ा ज़्यादा लगाना है और इंटेंसिटी लो रखना है वर्कआउट का, ठीक है, रेपिटेशन का। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। आप ये मत सोचिए कि आपको एक ही दिन में टाइमिंग कम कर देना है। एक दिन में दुनिया में किसी का टाइमिंग कम नहीं हुआ है, ठीक है। एक दिन में आप सोचिएगा आपका टाइमिंग 5:40 आ रहा, 7 मिनट आ रहा, तो उसको 4:40 कर दिया जाए, तो ये पॉसिबल है नहीं। दुनिया कोई दवाई खा लो, कोई इंजेक्शन ले लो, कुछ ले लो, कहीं पॉसिबल नहीं। और मेरे पास तो एकदम पॉसिबल ही नहीं है, मैं ये सब चीज़ बताता ही नहीं हूँ, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा टिप्स, आपको ध्यान रखना। अब जब हम बात करते हैं तीसरे टिप्स की, तो वह क्या है कि आपको proper warm up, cool down और स्ट्रेचिंग अच्छे से ज़रूर करना है, ठीक है। आपको याद होगा मैं आपको बोला था वार्म अप करने के लिए, तो आप लोग वार्म अप में खींच रहे थे, लेकिन अब तो नहीं खींचते हो। यहाँ पर क्या होता है, थोड़ा गाइडेंस की कमी हो जाती है। मैंने proper warm up, proper cool down और प्रॉपर स्ट्रेचिंग का वीडियो एकदम डिटेल में बताया है, यूट्यूब में आप जाके चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। होता क्या है कि अगर आप proper warm up, cool down और स्ट्रेचिंग नहीं कीजिएगा तो आपका मसल्स पूरी तरह से रिकवर नहीं हो पाएगा, आपका बॉडी रिकवर नहीं हो पाएगा और आप इंजर्ड भी होगे और आपका सांस भी फूलेगा और आपका रनिंग का टाइमिंग कम नहीं होगा। तो ये हो गई हमारे तीसरे टिप्स। दोस्तों जो अब हमारा चौथा टिप्स है वह यह है कि आपको प्राणायाम की एक्सरसाइज हर दिन जरूर करना है। आप इसको वर्कआउट से पहले भी कर सकते हो, वर्कआउट के बाद भी कर सकते हो, दोनों का अलग बेनिफिट है। लेकिन अगर आप वर्कआउट के बाद करते हो तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। आप अनुलोम विलोम, कपालभाति जैसे प्राणायाम की ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। इससे आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और आपका सांस फूलने की जो समस्या है वो दूर हो जाता है। हमारा जो लंग्स है वो गुब्बारे की जैसा है, इसमें आप हवा भरिएगा, पूरा एक्सपेंड कीजिएगा तो उसको आदत रहेगी ऑक्सीजन हवा ज़्यादा लेने का, ऑक्सीजन बॉडी को ज़्यादा मिल पाएगा, ठीक है। तो आप कम से कम हर दिन वर्कआउट के बाद 5 से 8 मिनट के लिए कपालभाति और अनुलोम विलोम जरूर करें। इससे बहुत ज़्यादा फायदा, आपका स्ट्रेस है वो कम होता है, आपके बॉडी में हेमोग्लोबिन की कमी है, थकान दूर होता है और साथ ही साथ आपका मूड बहुत अच्छा होता है, ठीक है। आप रूम जाते हो बहुत ज़्यादा आपको थका थका लगता है, वो भी चीज़ नहीं होगा। ये सब चीज़ फ़ायदा है अनुलोम विलोम और कपालभाति करने से। ये हो गई चौथा चीज़। दोस्तों जब हम बात करते हैं पाँचवें चीज़ की, तो वह है कंटिन्यूटी एंड मोटिवेटेड। कंटिन्यूटी से यहाँ पर क्या हो गया कि आपको क्या करना है कि कंटिन्यूटी रखना अपने वर्कआउट में, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने 4 दिन वर्कआउट किया और 2 दिन छुट्टी, 3 दिन छुट्टी। यहाँ पर हमारे यहाँ पर जो लेट आते हैं, ठीक है, ग्राउंड आना तो दूर का बात है, ग्राउंड नहीं आएंगे तो रूम में तो जाके उनका जो हाल होगा होगा ही, लेकिन ग्राउंड जो लेट पे आते हैं उनका 1 घंटा कंटिन्यू रनिंग और साथ में बहुत सारे ऐसे एक्सरसाइज करवाया जाता हूँ जिससे बॉडी पर लोड पड़ता है, फिर अगला दिन वो खुद टाइम पे आने लगते हैं। यहाँ पर यही रूल है, अगर आप लेट से आएँ तो आपको 1 घंटा रनिंग करना ही पड़ेगा, ठीक है। और साथ साथ बहुत सारे मैं ऐसे एक्सरसाइज करवाता हूँ जिससे बॉडी पर लोड पड़ता है और मज़ा भी आता है और आप अगला दिन फिर टाइम पर आ पाते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपको वर्कआउट में कंटिन्यूटी रखना और सबसे बढ़िया चीज़ ये भी बात ध्यान रखना है कि आपको डेली एक ही चीज़ नहीं करना है, ठीक है। आपको मैं डेली कभी एक ही चीज़ करवाता हूँ, हर दिन अलग अलग चीज़, कभी कुछ कभी कुछ।
हाँ, आपने मेरा वर्कआउट भी देखा होगा, कभी कुछ कभी कुछ। यही होता है कि अगर आप एक दिन कीजिएगा, मैंने आपको समझाया कि आप एक बार सांस पे वर्क कर लिए, आप स्ट्रेंथ पे वर्क किए, आप ABC drills कभी कर लिए, कभी कोन वर्कआउट कर लिए, कभी कोर वर्कआउट कर लिए, कभी आप मेडिटेशन कर लिए, कभी योगा कर लिए बढ़िया से। तो यहाँ पर सारा कुछ एकदम डिटेल बाय डिटेल कराया जाता है। आपको भी ये सब चीज़ करना पड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको थोड़ा मोटिवेटेड रहना है। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लड़के आए थे जो मुझसे हमेशा पूछते थे, गुरुजी टाइमिंग कम होगा कि नहीं होगा, 10 दिन हुआ टाइमिंग कम होगा कि नहीं होगा। अब इनका टाइमिंग खुद ब खुद कम हो रहा है और बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड ही फील कर रहा है। ये अच्छा गाइडेंस के चलते हो रहा है और इनका मेहनत के चलते हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आपको मोटिवेटेड रहना है, आपको नेगेटिव चीज़ नहीं सोचना, आपको अपना पॉजिटिव सोचना है। आपका जो गोल है, आपका इंडियन आर्मी गोल है, ओलंपिक गोल है, नेशनल गोल है, तो वहाँ पर जो लोग पहले से पहुँचे हो उसको देखिए, वो किस राह से गए हैं, उनको देख के मोटिवेट होइए और कुछ कुछ अच्छे अच्छे मोटिवेशनल वीडियो भी देखिए, और मैं हूँ आपको मोटिवेट करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों यही था हमारा वीडियो, आपको मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ। अभी थोड़ा एकेडमी के चलते बिजी चल रहा हूँ, इसलिए वीडियो नहीं आ पा रहा है, ठीक है। और अगर एकेडमी में हमारा कोई अभी फ़िलहाल तो सीट खाली है नहीं, अगर फ़िलहाल कोई सीट खाली होगा तो यहाँ पर नंबर देख सकते हैं, हमारे ऑफिस में आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वो लोग आपको बता देंगे खाली है कि नहीं खाली, ठीक है। तो दोस्तों यही था हमारा वीडियो। तो बोलो भारत माता की जय हिंद, जय हिंद। चलो भाई ख़त्म करें, धन्यवाद, जय हिंद।